Hi everyone, welcome to Capital and Gains. Yes Bank के स्टॉक में सिंगल डे में 8.10 परसेंट की गिरावट हुई। क्या इसके रीजंस कंपनी के Q3 results हैं? पहले वो देख लेते हैं। ट्वेंटी फर्स्ट जैन को ही कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स आए, जिसमें कंपनी का ईयर ऑन ईयर बेसिस पर नेट प्रॉफिट में अप्रॉक्सीमेट 80 परसेंट की गिरावट हुई एंड नेट प्रॉफिट हुए 55 करोड़ के, जबकि सेम क्वार्टर में एक साल पहले के नेट प्रॉफिट्स थे 265 करोड़। नेट प्रॉफिट जो कम हुए हैं, इसका रीजन जो दिख रहा है वो है हाई प्रोविजनिंग। यहाँ आप देख सकते हैं कि operating profits before provisioning and contingencies वो हैं 917 करोड़। रिपोर्ट में लैक्स में दिए हैं, लेकिन कन्वर्ट करने के बाद 917 करोड़ होते हैं एंड ये quarter on quarter basis and year on year basis पर हाईएस्ट हैं। लेकिन प्रोविजनिंग इस क्वार्टर में हुई है 844 करोड़ की। ग्रीन लाइन पे अंडरलाइन की है, आप चेक कर सकते हैं, जो कि एक साल पहले थी 374 करोड़ की। लेकिन अगर एनपीए की बात करें तो ये रेशोज काफ़ी बेटर हुई हैं। ग्रॉस एनपीए है 2.02 परसेंट, जो कि सेम पीरियड में एक साल पहले था 14.65 परसेंट। लेकिन अगर नेट एनपीए की बात करें तो एक साल पहले था 5.29 परसेंट एंड इस क्वार्टर में हुआ है 1.03 परसेंट। इन रेशोज के बेटर होने के पीछे का रीज़न आप सबको पता है कि कंपनी ने अपने बैड असेट्स जैसी फ्लावर्स को सेल कर दिए थे। ओवरऑल अगर देखा जाए तो रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे रहे because इस क्वार्टर में sales, operating margins and NPS काफ़ी बेटर दिखे। गिरावट के पीछे का जो रीज़न है वो क्वार्टरली रिजल्ट नहीं बल्कि Bombay High Court की एक Judgement है। फाइव टू सिक्स ईयर्स पहले Yes Bank ने 81 बॉन्ड्स इशू किए थे। 81 बॉन्ड्स परपेचुअल सिक्योरिटीज होती हैं जिसे बैंक ने अपने कोर कैपिटल को स्ट्रॉन्ग रखने के लिए इशू किए थे। 81 बॉन्ड्स काफ़ी रिस्की होते हैं इन्वेस्टर्स के लिए एंड इसमें हायर इंटरेस्ट रेट भी ऑफर किया गया था जो था 9 टू 9.5 परसेंट। इन बॉन्ड्स को कुछ इंस्टीट्यूशंस एंड रिटेल इन्वेस्टर ने खरीदा था, लेकिन जब बैंक के लोन फ्रॉड के चलते कंडीशन खराब हुई तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने सेक्शन 45 6 बी ऑफ एक्ट 1949 के अकॉर्डिंग इन बॉन्ड्स को राइट ऑफ कर दिया। जो 81 बॉन्ड होल्डर थे वो Bombay High Court चले गए एंड उन्होंने कोर्ट को बताया कि Yes Bank के एग्जीक्यूटिव्स ने इससे एसोसिएटेड रिस्क को सही से नहीं बताया था। इसी के ऊपर ट्वेंटी फर्स्ट जैन को Bombay High Court का Judgement आया, जहां Bombay High Court ने 81 बॉन्ड्स को राइट ऑफ करने से मना कर दिया। इसके साथ साथ Yes Bank ने सुप्रीम कोर्ट जाने के लिए भी अनाउंस कर दिया है एंड इसके लिए Yes Bank के पास सिक्स वीक का टाइम है। मनी कंट्रोल की इस रिपोर्ट को मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, डिटेल में आप इसे पढ़ सकते हैं। स्टॉक मार्केट से जुड़े एजुकेशनल वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें एंड आप वीडियो को भी लाइक कर दें। तो मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Take care.